मॉर्निंग चिल्ड्रन, आज मैं बताऊँगी आपको आपके यूनिट टेस्ट आने वाले हैं ना, कि ब-, मैं बताऊँगी कि आपको आंसर किस तरह से लिखना है, ठीक है। सबसे पहले तो क्या करोगे बेटा, आप नेम लिखोगे अपना। क्या लिखोगे यहाँ पे? नेम। फिर आप क्लास लिखोगे, आप जिस भी सेक्शन में लिख-, पढ़ रहे हो वो सेक्शन का नाम लिखोगे। ए है तो ए लिखोगे और बी है तो बी लिखोगे। फिर आपको सब्जेक्ट लिखना है, जिस सब्जेक्ट का पेपर है उसी सब्जेक्ट का नेम लिखना है। जैसे आप साइंस का पेपर कर रहे हो तो आप साइंस का लिखोगे, एसएसटी का कर रहे हो तो एसएसटी लिखोगे और डेट भी आपको, आ, आपको लिखनी है। ये, ये सब चीज आप पहले कर सकते हैं, जब पेपर देने से पहले आप ये सब लिख सकते हो पहले, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है। जैसे है write the correct answer from given bracket. जो ब्रैकेट में दिए गए हैं बेटा वो आपके आंसर्स हैं, तो आपको इन दोनों में से चूज करके लिखना है। देखो, अ, यहाँ पे, अ, फिलअप दे रखा होगा मैंने, तो इसमें से आपको चूज करके यहाँ पे आंसर लिखना है। हेल्प अस टू राइट, किसकी मदद से हम लिखते हैं? हैंड्स की। तो बेटा आपको ये नहीं लिखना है, आपको क्या करना है यहाँ पे आंसर, किसका आंसर है ये? फर्स्ट का, तो फर्स्ट का आंसर है ये, तो फर्स्ट लिखना है यहाँ पे। और ये ए कौन सा है, कौन से का आंसर है? तो ए का आंसर क्या है? हैंड्स। तो ए का आंसर में आपको क्या लिखना है? हैंड्स लिखना है। तो आपका आंसर पूरा हो चुका है, आपको ये नहीं लिखना है। ऐसी बी का है, देखो बी में लिखा है हेल्प अस टू स्मेल, कि हम किससे, किसकी हेल्प से स्मेल सूंघते हैं, तो इन दोनों में से आपको चूज करना है। तो किसकी, अ, मदद से, अ, स्मेल करते हैं हम, सूंघते हैं, तो ये है नोज। तो आंसर आपको बी लिखना है। और यहाँ पे बी में जो है ये बी है ना, बी है ना ये, तो बी को, बी के आगे क्या लिखना है आपको? नोज। तो आपका आंसर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको ये सब लिखना होगा तो आपको टाइम बहुत चाहिए, इसके लिए आपको क्या करना है, आपको सिर्फ आंसर लिखना है। देखो नेम एनी, आपको क्या करना है, कुछ भी नेम लिखना है। जैसे क्लोथ मैंने दे रखा है तो क्लोथ के नेम लिखने हैं आप, जैसे कैपरी हो गया, स्कार्फ हो गया, सॉक्स हो गया, तो आपको क्लोथ ना लिख के ए लिखना है। आंसर नंबर टू, देखो ये टू का क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन टू का आंसर आपको क्या करना है, आंसर टू लिखना है। और क्या करना है, जैसे क्लोथ लिखा है, ए लिखा और उसके आगे उसके नेम लिख दिए, क्लोथ के नेम लिख दिए। ऐसी ये बी है तो इसमें पार्ट्स ऑफ बॉडी है ना, तो बी में बी लिखना है आपको और उसके बी के आगे जो भी आए, जैसे बो-, पार्ट्स ऑफ बॉडी में कौन कौन से हैं, जैसे आईज है, नोज है, कुछ भी है, तो आपको क्या करना है, उसके आगे लिखना है। इन्हें लिखने की आपको जरूरत नहीं, मैं आपके आंसर समझ जाऊँगी आपने क्या लिखा है। आपको नंबरिंग सही करनी है, जो जिसका क्वेश्चन है उसका, उसकी नंबरिंग सही करनी है, आपका आंसर बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। अब देखो फिल अप पे आते हैं हम लोग। Fill in the missing letter, आपको मिसिंग लेटर है, इस, इस, इसमें आपको पूरा लिखना है। जैसे यहाँ पे भर के आपको फिल करके इसको पूरा लिखना है। जैसे यहाँ पे ये फ्रॉक है तो आपको क्या आर करके इसको पूरा लिखना है तो फ्रॉक हो जाएगा आपके। जैसे ये नोज है तो यहाँ पे ओ करके एस ई नोज, तो आपको क्या हो जाएगा, ये कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, अब आते हैं हम नेक्स्ट है मैच द फॉलोइंग। आपको मैच करना है तो आपको दोनों साइड के वर्ड लिखना है और उनको मैच करना है। ठीक है, अब नेक्स्ट है आपका, ये देखो आंसर ऐसे इस तरह से लिखना है आपको। आंसर जैसे अब क्वेश्चन फाइव है तो क्वेश्चन फाइव का ए है ना, ये देखो ए, ए का क्या करना है, फाइव में जो है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, जो नीचे दिए गए क्वेश्चन है उनके आपके आंसर लिखने हैं। देखो what do we do with our hand, तो आपको ये नहीं लिखना है, आपको सीधे आंसर लिखना है we do work with our hand, ये उसका आंसर हो गया। तो आपको सिर्फ आंसर ही लिखना है। जब आंसर लिखोगे तो ऐसे लिखना है, आंसर नंबर फाइव का ए, ए का आंसर, ए का आंसर लिखना है, फिर बी और बी का आंसर लिखना है। ठीक है, इससे आपके आंसर जो है बिल्कुल क्लियर हो जाएँगे। अब क्या करना है आपको, एक ड्रॉ करना है, आपको एप्पल ड्रॉ करना है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जैसे आपको अपनी मम्मी की एक कड़ा लेना है, उसको क्या करना है, ऐसे करके करना है। ठीक है, और उसको क्या करना है बेटा आपको, ये देखो यहाँ से नीचे से इरेज करा आपने और इसको हल्का सा क्या करना है, देखो अंदर की तरफ इसको हल्का सा यूँ, ये देखो ऐसे बन गया ना आपका एप्पल, ये देखो ऐसे। और यहाँ से आपको क्या करना है, हल्का सा नीचे करके ऐसे इरेज करना है और इसको हल्का सा ऐसे करो, ऐसे ऐसे, देखो अब बन गया आपका एप्पल, बन गया ना, ये देखो। और यहाँ से आपको क्या नि-, इसकी लीव निकालनी है और ये लीव हो गई और ये आपका एप्पल बन चुका है। ठीक है, तो आपको इस तरह से इसको ड्रॉ करके आपको क्या करना है, इसे कलर करना है। तो आपको क्या है, नंबरिंग सही ढंग से करनी है ताकि आपके आंसर मैडम को बिल्कुल साफ नजर आए कि बच्चे ने लिखा क्या है। ठीक है, थैंक यू।